हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ्ट टू थ्री वन फाइव। तो नई ट्रिक के साथ नई वीडियो लाई हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। लिए हैं कपड़े के इस तरीके से दो रेक्टेंगल पीसेस और इसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और दोनों पीसेस के नीचे हमें प्लास्टिक वाला राइस बैग लगाना है और चारों तरफ से सिलाई लगाते हुए राइस बैग को अच्छे से अटैच कर लेना है। सेम ऐसे ही हमें दूसरे पीस के साथ भी करना है। तो देखिए दोनों पीसेस के साथ राइस बैग को सिलाई लगा के अटैच कर लिया। अब हम zipper के लिए कट कर लेते हैं। तो 2.5 इंच पे आपको निशान लगाना है और निशान लगाने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो दोनों पीसेस मैंने रख दिए, 2.5 इंच का निशान लगाया है और कट करके अलग कर लिया है। अब यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे zipper को। तो एक पीस हमारा ये है, इसमें इंसर्ट होगी ज़िप, एक इसमें होगी। ये देखिए मैं आपको रख के दिखाती हूँ। तो ये आएंगी हमारे इस तरीके से फ्रंट एंड बैक। और दो ज़िप मैंने ली है, एक ज़िप यहाँ पे और एक ज़िप हमारी यहाँ पे इंसर्ट होगी पॉकेट के लिए। तो ज़िप की सीधी तरफ अंदर की तरफ रखनी है और आपको सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद पलटते हुए आपको टॉप स्टिच लगा लेना है। उसके बाद जो दूसरे वाला पीस है उसे ऊपर से रखना है और उसके ऊपर भी आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है और सेम ऐसे ही ज़िप आपको दूसरे पीस पे भी इंसर्ट कर लेनी है। तो देखिए दोनों पीसेस में मैंने ज़िप को अटैच कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अब हम यहाँ पे स्ट्रैप के लिए निशान लगाते हैं। तो पहला निशान लगाना है 3.5 इंच पे, उसके बाद नीचे की तरफ निशान लगाना है आपको 1.5 इंच पे। ऐसा निशान आपको चारों तरफ लगाना है, चारों कॉर्नर से। तो देखिए स्ट्रैप लगाने के लिए मैंने चारों कॉर्नर्स पे सेम मेज़रमेंट के साथ निशान लगा लिया है। अब हम इसके लिए स्ट्रैप बनाते हैं। तो स्ट्रैप बनाने के लिए दो पीसेस कपड़े के पीसेस लिए हैं। आप चाहें तो रेडीमेड स्ट्रैप भी यूज़ कर सकते हैं। 18.5 इंच, 2.5 इंच और बीच में आपको रखना है राइस बैग सीमेंट वाले। इससे हमारी जो स्ट्रैप है वो थोड़ी पक्की बनेगी और सिलाई लगा के हम स्ट्रैप को रेडी कर लेंगे। तो दोनों स्ट्रैप को रेडी कर लिया है। अब जो हमने निशान लगाया था उसी निशान के ऊपर हमें स्ट्रैप को रखते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो फोल्ड करना है, फोल्ड करते हुए आपको रखना है इसके ऊपर और सिलाई लगा लेनी है दोनों पे। तो दोनों स्ट्रैप को हम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। तो दोनों स्ट्रैप हमारी अटैच हो गई हैं। देखिए अब हमें क्या करना है, अब इसके बीच में भी हमें ज़िप लगानी है। तो ज़िप की सीधी तरफ अंदर की तरफ और सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद दूसरी तरफ को पलटते हुए दूसरी तरफ से भी हम ज़िप को सिलाई लगा लेंगे। अभी हमें टॉप स्टिच इस पर नहीं लगाना है, सिर्फ सिलाई लगानी है। तो दोनों सिलाइयाँ मैंने लगा ली। अब आपको क्या करना है, ज़िप को हम बीच में से अलग कर लेंगे और हम इसमें लाइनिंग लगाएंगे। तो यहाँ से मैंने इसे अलग कर लिया। देखिए और इस तरीके से ज़िप को फ्लैट बिछा लिया। अब हम इसमें लगाते हैं लाइनिंग, इससे हमारी पॉकेट भी बन जाएगी और लाइनिंग भी लग जाएगी। तो सेम साइज़ का मैंने लाइनिंग के लिए कपड़ा ले लिया है और ऊपर की तरफ रखना है और दोनों तरफ इसमें ऊपर की तरफ सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद आपको इसे दूसरी तरफ को पलट लेना है और अच्छे से बिठाते हुए इसके चारों तरफ आपको सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, और जितना भी लाइनिंग वाला नीचे कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है उसे कट कर लीजिएगा। तो दोनों पीसीस पे हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने सिलाई लगा ली, एक्स्ट्रा मैंने कट कर लिया। अब हमें क्या करना है, इसके सेंटर पॉइंट पे आपको मार्क करना है। तो दोनों के सेंटर पॉइंट पे हम मार्क कर लेते हैं और अब हम बनाएंगे इसके लिए बीच के लिए। तो उसके लिए देखिए इस तरीके से पट्टी रेडी की है राइस बैग डाल के, मेज़रमेंट स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। अब हमें इसे सबसे पहले शेप देनी है ऊपर की तरफ से राउंड शेप। तो पहले हमें सेंटर पॉइंट का निशान लगाया, फिर यहाँ से अंदर की तरफ देखिए तिरछा वन इंच का निशान लगाया। उसके बाद यहाँ से आपको निशान लगाना है टू टू इंच का और यहाँ से भी निशान लगाना है टू इंच का। और इन निशानों को मिलाते हुए हल्की सी आपको राउंड शेप दे देनी है। ये देखिए, उसके बाद दूसरी तरफ भी हम इसे ट्रेस कर लेंगे। तो चौक लगा के दूसरी तरफ भी मैंने इसे ट्रेस कर लिया और सेम इसी तरीके से यहाँ पे भी। अब हम इसकी इसी शेप में कटिंग कर देंगे। तो ये हमारी ऊपर वाली शेप आ गई। तो चलिए पट्टी को ज्वाइन करते हैं। सेंटर पॉइंट पे निशान लगा लीजिए और ज्वाइन कैसे करना है वो बता देती हूँ। तो देखिए इस तरीके से आपको पीसीस रखने हैं सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए और हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो देखिए इसे पलटना है इसके ऊपर सेंटर पॉइंट से मिलाते हुए और आपको पूरा लंबाई में सिलाई लगानी है। साइड से वन फोर्थ इंच छोड़ देना है दोनों तरफ से और उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगानी है। सेम ऐसे ही दूसरे वाला पीस भी ज्वाइन करना है। सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से मिलाते हुए एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक आपको सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली, साइड से थोड़ा थोड़ा छोड़ दिया। ये देखिए तो दोनों पीसेस हमारे अटैच हो गए हैं इस तरीके से। तो अब हमें आगे क्या करना है, पहले हमें इसमें रनर को इंसर्ट करना है। तो यहाँ से दोनों तरफ से मैं रनर को इंसर्ट कर लूँगी और उसके बाद हम इसे अंदर की तरफ को टर्न कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेंटर पॉइंट का निशान लगा लिया है हमने और ज़िप का ज़िप का हमें कंसिडर करना है सेंटर पॉइंट और देखिए इस तरीके से मिलाना है और हम इसके चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे, एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक। ये देखिए तो एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक इस पर सिलाई लगा लीजिए। सेम उसी तरीके से दूसरी तरफ से भी आपको सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद रफ एज जिसको हम फिनिश कर लेंगे सिंपल पट्टी से और ये हमारा बैग देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो देखिए रफ एजिस को हम फिनिश कर लेंगे दोनों तरफ से।
तो दोनों तरफ से रफ एजिस को फिनिश कर लिया और हमारा बैग बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब जिप वाले पोर्शन की तरफ से हम इसे सीधा कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इस बैग की आई है फाइनल लुक। तो कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है, बनाने में बहुत ही आसान। देखिए सिंपल और इजी तरीके से बनाया है। दो छोटी पॉकेट्स हमने इसमें आगे की तरफ दिए हैं, वाइड इसका बेस है। यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे साइज़ की पॉकेट है। ये देखिए काफ़ी अच्छे साइज़ की एक पॉकेट हमारी इस तरफ बन गई और सेम इसी तरीके से एक पॉकेट हमारी दूसरी तरफ बनी है। ये देखिए तो दो इसमें बड़ी बड़ी zipper पॉकेट्स बन गई और ऊपर की तरफ भी ज़िप लगी हुई है। और ये देखिए ऊपर की तरफ ज़िप और प्यारा सा बैग रेडी हो गया। साइड से देखिए इस तरीके से इसका डिज़ाइन आता है। तो बहुत ही प्यारा देखिए हमारा ये बैग बन के रेडी हो चुका है। तो आपके पास कोई भी पुरानी कुर्ता पड़ा हो, पुरानी शर्ट पड़ी हो, पुरानी बेडशीट हो, उससे आप देखिए इस तरीके का बैग बना सकते हैं। तो बनाने में आसान है और देखिए साइज़ भी काफ़ी अच्छा बना है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.